समाज में पिता और बेटी का रिश्ता सबसे पवित्र माना जाता है। वहीं दूसरी तरफ हमारे देश में लोग बेटी को देवी का रूप भी मानते हैं। सूबे की योगी सरकार भी नारी सशक्तिकरण को लेकर आए दिन महिलाओं को जागरूक करती रहती है, लेकिन रायबरेली में एक कलयुगी पिता के काले कारनामों ने रिश्ते को शर्मसार कर दिया है। यहाँ जब महिला के गर्भ से पांचवी बेटी ने जन्म लिया तो गुस्से से लाल पिता ने पहले हॉस्पिटल में ही बच्ची के मुँह पर थूका और फिर नवजात बच्ची को पीटना शुरू कर दिया और इसके साथ ही आरोपी पति ने अपनी पत्नी के साथ भी बुरी तरह से मारपीट की। शख्स की इस हरकत के बाद अस्पताल परिसर में हड़कंप मच गया। दरअसल ये पूरा मामला जिले के लालगंज सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र का है। यहाँ गंगापुर बरस गाँव की रहने वाली दुरपतिया नाम की महिला की डिलीवरी हुई थी। आरोप है कि पति माधव को जैसे ही बेटी पैदा होने की जानकारी हुई तो वह भड़क उठा और उसने पत्नी से नवजात बच्ची को छीन लिया और उसे एक जोरदार पहले तमाचा जड़ा और बच्ची के मुँह पर थूक भी दिया। इस घटना के चलते अस्पताल में हड़कंप मच गया। महिला की डिलीवरी कराने वाली डॉक्टर दुर्गेश नंदनी ने कहा कि 20 तारीख की दोपहर में पीड़िता डिलीवरी कराने के लिए हॉस्पिटल आई थी। उसका यह पांचवा बच्चा था। पहले से उसकी चार बेटियाँ थी। हम लोगों ने अच्छे से उसकी डिलीवरी करवा दी थी। पांचवी भी बेटी ही पैदा हुई। बेटी पैदा होने के बाद महिला का पति वार्ड में घुस गया और उसने बच्ची के मुँह पर थूक दिया और साथ ही नवजात बच्ची को कई थप्पड़ भी जड़े। डॉक्टर ने आगे बताया कि यह देखकर वहाँ मौजूद लोगों ने शख्स का विरोध किया और शोर शराबा सुनकर मैं भी ओपीडी छोड़कर वहाँ पहुँची और इस मामले की जानकारी ली। मैंने उससे कहा कि यह तुमने क्या कर दिया, लड़की पैदा होने पर तुमने उसे थप्पड़ मार दिया, अभी मैं पुलिस को बुलाती हूँ। जिसके बाद वह शख्स अस्पताल से भाग गया। डॉक्टर ने आगे बताया कि फिलहाल हॉस्पिटल से हमने महिला की छुट्टी कर दी है, क्योंकि महिला को डर था कि धान कटा घर पर रखा है, कहीं उसका पति धान बेचकर शराब न पी जाए। माँ और नवजात बच्ची दोनों फिलहाल स्वस्थ हैं, इसलिए हमने उन्हें जाने दिया। डॉक्टर ने आगे कहा कि यह एकदम अवमाननीय घटना है। आज के युग में भी लड़कियों को इतना नीचे देखा जाता है, जबकि आज की लड़कियाँ पायलट से लेकर प्रधानमंत्री तक बनी हैं।